मुश्किलें पड़े तो हम पे इतना कर्म कर, साथ दे तो धर्म का, चले तो धर्म पर, खुद पे हौसला रहे, बदी से ना डरे, दूसरों की जैसे पहले खुद को जय करें, हमको मन की शक्ति देना। हे नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rishabh Gautam, the law of attraction coach and motivational speaker. मैं स्वागत करता हूं आप सबका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक सक्सेस स्टोरी शेयर करने वाला हूं, जो सक्सेस स्टोरी आपको मोटिवेट करेगी। तो चलिए ज़्यादा चिट-चैट नहीं करते हैं, आपकी वाइब्रेशंस को बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फटाफट से जाके फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे मोटिवेशन वाली पोस्ट मैं डालता रहता हूँ। और अगर आपने अभी तक हमारा application ancient Indian meditation install नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट से जाइए, इंस्टॉल कीजिए और फ्री में Law Of Attraction की कोचिंग लीजिए। तो अब हम शुरू करते हैं आज की सक्सेस स्टोरी। दोस्तों, आज की सक्सेस स्टोरी हमें भेजी है जानकी जी ने। जानकी जी लिखती हैं, hello sir, my name is Janaki, मैं गुजरात गांधीनगर में रहती हूँ। सर, आज मेरी सक्सेस स्टोरी लिखते हुए बहुत खुशी हो रही है। Sir, thank you so much आपको कि मैं आज मेरी सक्सेस स्टोरी शेयर कर पा रही हूँ। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से सक्सेस हो पा रहा है। मैं और नीरज, हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं एंड ये हम दोनों की फैमिली को मंजूर नहीं था कि हम शादी करें, because intercaste problem. हमारी फैमिली तो हम दोनों की रिलेशनशिप के सख्त खिलाफ थी, बट ऋषभ सर तो जैसे एक भगवान की तरह आए हमारी लाइफ में एंड सर ही बहुत ज़्यादा हेल्प, सर ने बहुत ज़्यादा हेल्प की हमारी। Thank you sir. 50% तो मैंने आपकी वीडियोस देख के टेक्निक्स फॉलो करके अचीव कर लिया था। फैमिली मान तो गई, बट नीरज के पापा के लिए, पापा का ये कहना था कि हम शादी कर सकते हैं, बट उनके, उनका ये कहना था कि हम फैमिली में साथ नहीं रह सकते, हमें अलग रहना होगा। बट मुझे ये मंजूर नहीं था। मैं बचपन से ही जॉइंट फैमिली में रही हूँ, सो मैं फैमिली से अलग नहीं रहना चाहती थी एंड ये भी नहीं चाहती थी कि नीरज अपने पेरेंट्स से अलग रहे। और मैंने ऋषभ सर का कोर्स ज्वाइन किया, फाइनली मैंने 100% सक्सेस अचीव कर लिया।
फैमिली मान भी गई एंड इस मंथ ट्वेंटी सेवेंथ को हमारी सगाई है and I am so happy sir कि आज मैं अपनी सक्सेस स्टोरी आपसे शेयर कर रही हूँ। Thank you so much sir. Janaki ji, सबसे पहले तो जय श्री कृष्ण। मैं बहुत कृतज्ञ हूँ आपके सम्मान के लिए, लेकिन मुझे उस ईश्वर के साथ तुलना मत कीजिए। मैं आप ही की तरह एक इंसान हूँ, बस उस ईश्वर का भेजा हुआ एक माध्यम हूँ जो आप तक पहुँचा हूँ, आपको रास्ता बताया है और आपने उस रास्ते पे चल के आपकी ज़िंदगी बेहतर नहीं खूबसूरत बनाई है। दोस्तों, सक्सेस स्टोरी जब भी मैं शेयर करता हूँ आपके साथ तो मेरा मोटिव एक ही होता है। हम जब किसी मूवी को देख रहे होते हैं तो हम कैसे अंदर से विजुलाइज कर लेते हैं कि ये मूवी का मैं हीरो हूँ, चाहे वो हीरो दस गुंडे को मार रहा है, चाहे वो हीरो अपनी हीरोइन को बचा रहा है या अपनी हीरोइन के साथ उसकी हैप्पी एंडिंग हो रही है, हम विजुलाइज कर लेते हैं ना। हीरोइन वाली भी बात कह रहा हूँ, बुरा मत मानिएगा कि अगर आप देख रहे हैं तो जैसे कि मैं हीरोइन हूँ, समथिंग लाइक दैट. तो आप उस जगह खुद को महसूस करते हैं, विजुलाइज करते हैं। सक्सेस स्टोरी मैं हमेशा शेयर आपके साथ इसलिए करता हूँ, मेरा मोटिव ये है कि आपके अंदर ये वाइब्रेशन रहे, आपके अंदर ये आग रहनी चाहिए कि जैसे कि आज इसने सक्सेस स्टोरी भेजी है, आज उसने सक्सेस स्टोरी भेजी है, वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है जिस दिन मैं सक्सेस स्टोरी शेयर करूँगा। ये मोटिवेशन आपका बढ़ेगा। ये जो सक्सेस स्टोरी है इसे आप रोज़ सुनिए। ancientindianmeditation की जो एप्लीकेशन है दोस्तों, उसमें मैंने सक्सेस स्टोरी का एक कंप्लीट कैटेगरी ही बनाया है, ताकि अगर आप कोर्स यूज़ कर रहे हैं, एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, तो आपको नियमित तौर पे तीन बार तो दिन में सक्सेस स्टोरी सुननी है, जिससे आपकी वाइब्रेशन ऑलवेज हायर स्टेट में रहे। जानकी जी जैसे बताती हैं कि फैमिली प्रॉब्लम है, मोटिवेशन आपके अंदर का शुद्ध है, प्योर है। उनका मोटिवेशन प्योर था कि भाई जॉइंट फैमिली में रहना है, मतलब रहना है तो रहना है, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। ऐसा भी होता है कभी कभी आधी सक्सेस मिल जाती है, आधी सक्सेस जैसे कि पापा ने कहा कि चलो शादी कर लो लेकिन साथ में मत रहना, लेकिन सेटल डाउन नहीं होना है। ज़िंदगी एक बार मिलती है मेरे दोस्त, तो ज़िंदगी को बेहतर नहीं खूबसूरत बनानी है। ये मूल मंत्र दिमाग में और दिल में बिठा लो। बस यहीं पे मैं मेरी बात को दोस्तों और इस वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। उम्मीद करूँगा कि आपके अंदर मोटिवेशन की आग जगी होगी। वीडियो को लाइक करना, डिसलाइक करना भैया जो मन चाहे आप करो, लेकिन कमेंट सेक्शन में आपके अमूल्य विचार ज़रूर शेयर करो और साथ ही साथ लिखो अभी I will share my success story very soon. तो बस दोस्तों, दैट्स इट फॉर टुडे. मैं हूं आपका गुरु मेंटोर rishabh gautam. मैं हाथ जोड़ के दिल की गहराइयों से आप सबका धन्यवाद करता हूं इस वीडियो को देखने के लिए। आप लोगों से मैं इजाज़त चाहता हूं, आपको मिलूंगा मैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड जय श्री कृष्णा।